एक छोटी सी नौकरी का तलबगार हूँ मैं।
एक छोटी सी नौकरी।
नमस्कार, रेडियो Money9 पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक गुप्ता और आप सुन रहे हैं हमारा वीकली पॉडकास्ट एक छोटी सी नौकरी का तलबगार हूं मैं। छटनी का शिकार हुई शीतल पिछले एक साल से नौकरी ढूंढ रही थी। बहुत प्रयास किए लेकिन केवल निराशा हाथ लगी। हालांकि इस बार उनकी जिंदगी में खुशी तब लौट आई जब नवरात्रि के शुभ मौके पर उनकी नौकरी पक्की हो गई। ये खुशखबरी सुनाने के लिए शीतल ने अपनी दोस्त इरा को फोन किया। इरा और शीतल कॉलेज में साथ साथ पढ़ते थे। इरा ने फोन उठाते ही कहा कि अरे मैं तुम्हें ही फोन करने वाली थी, जानती हो मेरी नौकरी लग गई है। इरा की ये बात सुनते ही शीतल की भी खुशी का ठिकाना नहीं रहा। शीतल ने कहा कि अरे मैंने यही बताने के लिए तुम्हें फोन किया था कि मेरी भी नौकरी लग गई है। इरा और शीतल जैसी खुशी कई और महिलाओं के हिस्से आई है। दरअसल फेस्टिव सीजन में महिला पेशेवरों की डिमांड बढ़ी है। प्रमुख नौकरियों और पेशेवर नेटवर्किंग प्लेटफॉर्म अपना.को के मुताबिक Female applicants की संख्या में बढ़ोतरी से उद्योगों में महिला पेशेवरों की बढ़ती मांग का संकेत मिलता है, क्योंकि त्योहारी सीजन के दौरान कंपनियों की गतिविधियां बढ़ जाती हैं। सबसे ज्यादा भर्ती telecalling, accounts, business development, marketing और डिलीवरी में निकली है। त्योहारी सीजन में Bajaj, Axis bank, Paytm, Flipkart और रिलायंस जैसी कंपनियां आगे बढ़कर हायरिंग कर रही हैं। इसके अलावा त्योहारी सीजन से पहले भर्ती की मांग भी बढ़ गई है। अगस्त और सितंबर 2023 में प्रमुख भारतीय कंपनियों में 1,20,000 से ज्यादा जॉब ओपनिंग्स रिकॉर्ड की गई हैं और महिलाओं ने इनमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया है। वैसे इधर टैलेंट्स की डिमांड काफी बढ़ रही है। भारत की टेक्नोलॉजी इंडस्ट्री परिवर्तन के दौर से गुजर रही है। ऐसे में ऑटोमेशन, डेटा एनालिटिक्स और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जैसे एरियाज में टैलेंट्स की मांग तेजी से बढ़ रही है। 2023 की तीसरी तिमाही में एआई, ब्लॉकचेन, मशीन लर्निंग और साइबर सिक्योरिटी टैलेंट की मांग में 28 से 30% की वृद्धि हुई है। जैसे जैसे एआई अलग अलग सेक्टर्स में बदलाव ला रहा है, कंपनियां इस टेक्नोलॉजी की क्षमता का इस्तेमाल करने के लिए अपर लेवल की टैलेंट्स तलाश रही है। एक ओर टैलेंट्स की मांग बढ़ रही है तो दूसरी ओर देश में वेतन भोगियों को Paid Leave नहीं मिल रही। जी हां, वेतन भोगियों की करीब आधी आबादी को कंपनी की ओर से Paid Leave नहीं दी जाती है। सालाना जारी होने वाली पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे के मुताबिक देश में कुल वेतन भोगियों में से 46.8% कर्मचारियों को Paid Leave नहीं मिलती। इस लिस्ट में राजस्थान और मध्य प्रदेश की स्थिति सबसे खराब है। राजस्थान में 63% और मध्य प्रदेश में 60% वेतन भोगियों को Paid Leave नहीं मिलती है। ओडिशा, मिजोरम और गोवा जैसे राज्य इस लिस्ट में बेहतर स्थिति में हैं।
तो आज के इस वीकली पॉडकास्ट एक छोटी सी नौकरी का तलबगार हूं मैं फिलहाल इतना ही। ये पॉडकास्ट आपके लिए तैयार किया था हमारी सहयोगी आंचल चौधरी ने। बाकी बिजनेस, Personal Finance से जुड़ी और खबरों के लिए सुनते रहिए रेडियो Money9 और डाउनलोड कर लीजिए हमारे Money9 ऐप को। हमेशा की तरह मैं हूं आपके साथ अभिषेक गुप्ता। अभी लेता हूं विदा। धन्यवाद।
एक छोटी सी नौकरी का तलबगार हूँ मैं।
एक छोटी सी नौकरी।